हरे कृष्णा, राधे राधे दोस्तों। वैशाख मास में सुने जाने वाली सबसे प्रसिद्ध, सबसे सुंदर श्रीमद् भागवत गीता जी से ली हुई कहानी आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। वैशाख मास में इस कथा को हर रोज सुनने से भगवान का पूर्ण आशीर्वाद मनुष्य को प्राप्त होता है। तो एक छोटी सी गोरैया चिड़िया जो सभी चिड़ियों में, सभी पक्षियों में सबसे छोटी और सुंदर चिड़िया होती है, उसी की कहानी आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मित्रों। तो जो मद भागवत गीता जी पढ़ चुके हैं, उन्हें यह कहानी पता होगी, लेकिन मैं आज आप अपनों सबके साथ गोरैया की वह कहानी शेयर कर रही हूँ। एक बार मित्रों, एक छोटी सी गोरैया थी जो समुद्र के किनारे जिसने अपने अंडे दिए और उन अंडों को वहीं पर रखकर दाना खोजने की इच्छा से वह आकाश में उड़ गई। उसको नहीं पता था कि समुद्र की तेज लहरों में उसके अंडे बह सकते हैं। इस बात से अनजान वह हर रोज की तरह दाना खोजने के लिए ऊँचे आकाश में उड़ गई। दाना खोजने के बाद जब चिड़िया धरती पर आई तो क्या देखती है कि समुद्र के पास रखे हुए अंडे उसके वहाँ नहीं थे, जिसे देखकर ChidiyaNe समुद्र से पूछा, ए समुद्र, मेरे अंडे कहाँ हैं, मेरे बच्चे कहाँ हैं? तब समुद्र ने इठलाते हुए जवाब दिया, मुझे नहीं पता तुम्हारे अंडे कहाँ हैं। उसके इस तरह के जवाब देने से गोरैया को समझ आ गया कि जरूर इस समुद्र ने ही मेरे अंडे छिपाए हैं और उसने बार-बार समुद्र से यही प्रश्न किया, समुद्र मेरे अंडे कहाँ हैं? लेकिन समुद्र से कोई भी संतुष्टिप्रद उत्तर उसे प्राप्त नहीं हुआ। तब गोरैया ने समुद्र को धमकाते हुए कहा और बहुत गुस्से में बोली, समुद्र चुपचाप मेरे अंडे दे दो, नहीं तो मैं तेरे समुद्र का सारा पानी सुखा दूँगी और अपने अंडे निकाल लूँगी। लेकिन समुद्र ने दोबारा इठलाते हुए कहा, मुझे कुछ नहीं पता कि तुम्हारे अंडे कहाँ हैं। अब तो गोरैया को और भी बहुत गुस्सा आया और उसने दृढ़ निश्चय किया कि आज तो मैं समुद्र का पानी सुखाकर अपने अंडे इसमें से जरूर निकाल लूँगी। और गोरैया ने अपनी छोटी सी चोंच खोली, उसमें पानी भरती और किनारे पर फेंकती रहती। इस प्रकार लगातार ChidiyaNe ऐसे ही किया, अपनी चोंच में पानी भरती और समुद्र के किनारे फेंकती रहती। वह धीरे-धीरे थक भी जाती, थोड़ा आराम करती, फिर अपने निश्चय के प्रति बढ़ती रहती। ऐसे ही कई दिन हो गए लगातार चिड़िया समुद्र का पानी अपनी चोंच में भरती और साइड में फेंकती जाती। तब दूसरे पक्षियों ने गौरैया से पूछा, गौरैया, क्या तुम आज दाना चुगने नहीं जाओगी? तब गौरैया ने कहा कि नहीं, मैं आज दाने चुगने नहीं जाऊँगी, क्योंकि इस समुद्र ने मेरे अंडों को छिपा दिया है और अब मैंने इस समुद्र को सुखाने का दृढ़ निश्चय किया है। तब सभी पक्षियों ने उसे समझाया कि तुम इतने बड़े समुद्र को नहीं सुखा पाओगी, लेकिन उसने किसी की बात नहीं मानी और लगातार पहले की तरह अपनी चोंच में पानी भरती और समुद्र के किनारे फेंकती रहती। तो इस प्रकार सभी पक्षियों के समझाने पर भी वह पक्षी लगातार अपने दृढ़ निश्चय की तरफ़ बढ़ती रही। तब सभी पक्षी गरुड़ भगवान जो पक्षियों के राजा हैं, उनके पास विनती लेकर गए और बोले कि यह गोरैया समुद्र के सुखाने का निश्चय करके लगातार प्रयास में लगी हुई है और अपने अंडे समुद्र से पाना चाहती है। तब गरुड़ जी को उस गोरैया चिड़िया पर बहुत ही
बड़ी दया आ गई और उसकी विनती भगवान विष्णु जी के पास गरुड़ जी लेकर गए। तब भगवान जी ने।
ने गौरैया के इतने दृढ़ निश्चय को देखकर गौरैया पर दया की और समुद्र का पानी सुखा दिया। समुद्र का पानी सूखते ही गौरैया को समुद्र में अपने अंडे नज़र आ गए। वह बहुत ही खुश हुई और उसने अपने अंडे समुद्र से निकाल लिए। इस प्रकार मित्रों, दृढ़ निश्चय चाहे छोटा व्यक्ति करे या बड़ा व्यक्ति, उसमें बहुत शक्ति होती है। इस प्रकार मित्रों, उस छोटी सी गौरैया ने अपने बच्चों को समुद्र से प्राप्त कर लिया। तो दृढ़ निश्चय के सामने भगवान भी उन व्यक्तियों का, उन सभी जीव जंतुओं का साथ देते हैं। जिस प्रकार की उस छोटी सी गौरैया का भगवान जी ने साथ दिया। इस प्रकार मित्रों, दृढ़ निश्चय के सामने भगवान जी भी नतमस्तक होते हैं और मनुष्य का साथ देते हैं, जीव जंतुओं का साथ देते हैं, जैसे उस गोरैया चिड़िया का साथ दिया, उसके बच्चों की रक्षा की, उसके दृढ़ निश्चय को सफल बनाया। ऐसे ही मित्रों, अगर आपको यह गौरैया की कहानी अच्छी लगी है तो इसे वैशाख मास में हर रोज़ सुने, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में जय विष्णु भगवान।